अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। Welcome to my channel food corner with Maryam. तो आज की हमारी रेसिपी है आलू की भुजिया। तो चलिए हम अपनी रेसिपी का स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ। यहाँ पे मैंने तीन अदद आलू लिए हैं और इसको मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। आप देख सकते हैं कि मैंने इसको कितने पतले कट किए हैं। आप इसको मोटे भी कट कर सकते हैं, लेकिन आप इसको जितने बारीक कट करेंगे उतनी ही आलू की भुजिया और मज़े की बनेगी। तो यहाँ पे मेरे पास दो से तीन अदद हरी मिर्चें हैं। एक मैंने टमाटर लिया है, इसको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है और उसके बाद मैंने डेढ़ अदद प्याज लिया है और इसको भी मैंने ऐसे स्लाइसेस में कट कर लिया है। तो बहुत ही मज़े की आलू की भुजिया तैयार होने जा रही है। रेसिपी को आपने एंड तक लाजमी देखना है। यहाँ पे मसाले हैं कुछ, मैं आपको बता देती हूँ। इसमें लाल मिर्च का पाउडर है, हल्दी है, थोड़ा सा ज़ीरा है, कलौंजी है और चिली फ्लेक्स है और उसके साथ ही नमक है। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो पाँच मिनट में हम लोग आलू की भुजिया तैयार करेंगे। इसमें हमें कोई भी मसाला भूनने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। तो यहाँ पे मैंने पैन लिया है जिसमें मैं आलू की भुजिया तैयार करूँगी। प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची और आलू मैं सारे एक ही दफ़ा पैन में डाल दूँगी। कुछ लोग होते हैं जो मसाला भूनते हैं उसके बाद बीच में आलू ऐड करते हैं, लेकिन ये बहुत ही आसान सी रेसिपी है। जब भी आपका दिल करे तो आप इसको फ़ौरन झटपट तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें इसमें डाल दी हैं। उसके बाद जितने मैंने आपको मसाले दिखाए हैं वो सारे मसाले मैं इसमें ऐड कर दूँगी। बहुत ही इजी रेसिपी है, वीडियो को आपने एंड तक लाजमी देखना है। डिफरेंट लोग आपको डिफरेंट आलू की भुजिया के मेथड बताते हैं, लेकिन ये मेथड जो है ये बहुत ही इजी है। इसमें आपको कोई मसाला भूनने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी और आपको ना ही इतनी गर्मी में किचन में खड़ा होना पड़ेगा। तो हमने सारी चीज़ें इसी में ऐड कर देनी है और उसके बाद हम इसको पकने के लिए रख देंगे और ये जब पक के तैयार हो जाएगी तो आप इसको आसानी से खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं। और जो मुझे पर्सनली पसंद है आलू की भुजिया, मुझे वाइट चावल के साथ बहुत पसंद है, जिसको हम बॉयल राइस कहते हैं, उसके साथ भी ये बहुत ही मज़े की लगती है। तो यहाँ पे मैं ऑयल ऐड कर रही हूँ। ऑयल आपने उतना ही ऐड करना है जितना आपको रिक्वायर्ड होगा, जितना आप आम हंडिया में डालते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑयल भी ऐड कर दिए है। अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और मैं उसके बाद बताती हूँ कि आपने नेक्स्ट स्टेप क्या करना है। तो यहाँ पे जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा, इसी से ही मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँचेगी। तो यहाँ पे अब मैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूँ। तो आपने कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना है कि ये आपको मेथड कैसा लगता है, आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं और आप जो आगे रेसिपीज़ मेरी देखना चाहते हैं वो आप किस तरह की देखना चाहते हैं, बेकिंग में देखना चाहते हैं या देसी खाने में। तो कमेंट बॉक्स में आपने लाजमी कमेंट करके बताना है। अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ मेरी वीडियोस को लाजमी शेयर कीजिए।
तो यहाँ पे अब मैंने इसको अच्छी तरह मिक्स कर लिया है और फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया है ताकि जो इसकी हीट है वो थोड़ी सी प्रोड्यूस हो जाए और उसके बाद मैं इसको ढक के पकने दूँगी। और मैं इसमें थोड़ा सा अभी पानी भी ऐड करूँगी ताकि जो आलू हैं वो नीचे लगे ना, और बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इसको रख देंगे ताकि ये पकता रहे। तो ये देखिए बिल्कुल हल्का सा पानी इसमें डालना है, बाकी पानी जो सा है वो टमाटरों का होगा और कुछ आलू ने पानी छोड़ा होगा, उसी में ये पकते रहेंगे। तो फ्लेम को आपने बिल्कुल बाद में लो रख देना है और ये पाँच से दस मिनट में आलू की भुजिया मज़ेदार सी पक के रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे फ्लेम को मैंने अभी फ़िलहाल मीडियम ही रखा है। जब पानी थोड़ा सा बॉयल होने लग जाएगा तो मैं इसकी फ्लेम जो सी है वो लो कर दूँगी। यहाँ पे पानी हमारा अच्छी तरह गर्म हो चुका था जो हमने इसमें डाला था। अब मैंने यहाँ पे फ्लेम बिल्कुल लो कर दी है और इसको मैं ढक के पकने दूँगी तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए। और आपने बिल्कुल एंड पे जाके चम्मच लगाना है, आपको बार बार इसमें चम्मच लगाने की ज़रूरत भी नहीं पेश आएगी। इसमें कोई हमने मसाला नहीं भुना। इतनी गर्मी में खड़े होके किचन में ही बहुत ही इजी सी रेसिपी है, झटपट तैयार होने वाली। तो आप इसको ज़रूर घर में ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ पे ये देखिए, अब मैं चेक करूँगी आलू की भुजिया, आलू भी बिल्कुल अच्छी तरह गल गए थे और इसमें बिल्कुल हल्का सा पानी रह गया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे आलू बिल्कुल टूटे भी नहीं हैं और बहुत ही मसालेदार आलू की भुजिया रेडी हुई है। आलू मैंने यहाँ पे बहुत ही बारीक कट किए थे, आपकी मर्ज़ी है आप मोटे काटना चाहें तो थोड़े से मोटे भी कट कर सकते हैं, लेकिन मुझे पर्सनली ऐसे ही आलू पसंद हैं क्योंकि ये एक तो जल्दी गल भी जाते हैं और ये बहुत ही मज़े के लगते हैं, बिल्कुल पतले पतले से आलू कटे होते हैं और ये मसाले के साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पे देखें हमारी आलू की भुजिया बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो मैं आपको अभी इसकी सर्विंग करके दिखाती हूँ। जी तो आप देख सकते हैं कि हमारी आलू की भुजिया बिल्कुल रेडी हो चुकी है। बहुत ही मसालेदार आलू की भुजिया है और इसमें हमने बहुत ही झटपट इसको रेडी किया है। इसमें कोई भी आपको प्याज टमाटर नज़र नहीं आ रहा, वो बिल्कुल गल चुके हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और इसी तरह सपोर्ट करते रहिएगा। अपनी फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ लाजमी मेरी वीडियोस को शेयर कीजिएगा और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो कमेंट बॉक्स में लाजमी कमेंट कीजिएगा। तो रेसिपी को आप इंजॉय कीजिएगा अपने घर में बना के। तो मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़।